नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना के फैलने की रफ्तार काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। अब बिहार में कुल कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या बीस हज़ार को पार कर चुकी है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार आज 15 जुलाई को पूरे बिहार से 1320 नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। अब बिहार में कुल कोरोना पॉजिटिव मामलों की संख्या बीस हजार एक सौ तिहत्तर हो चुकी है। राजधानी पटना की स्थिति गंभीर होते जा रही है। विगत 24 घंटे में केवल पटना से 242 नए मरीज मिले हैं। वहीं भागलपुर में भी पिछले 24 घंटे में 125 नए मरीज सामने आए हैं। खगड़िया, बेगूसराय, नवादा, मुजफ्फरपुर, सिवान और पश्चिमी चंपारण से भी 50 और उससे ज़्यादा नए मरीज 24 घंटे में मिले हैं। पहले एक नज़र डाल लेते हैं पिछले 24 घंटे में प्रत्येक जिले से मिले नए कोरोना मरीजों की संख्या पर। अररिया 17, अरवल 9, औरंगाबाद 10, बांका 9, बेगूसराय 75, भागलपुर 125, भोजपुर 14, बक्सर 17, दरभंगा 9, पूर्वी चंपारण 21, गया 43, गोपालगंज 23, जमुई 4, जहानाबाद 5, कैमूर 25, कटिहार 32, खगड़िया 80, किशनगंज 12, लखीसराय 10, मधेपुरा 3, मधुबनी 1, मुंगेर 32, मुजफ्फरपुर 59, नालंदा 37, नवादा 52, पटना 242, पूर्णिया 24, रोहतास 37, सहरसा 13, समस्तीपुर 34, सारण 4, शेखपुरा 13, शिवहर 9, सीतामढ़ी 4, सिवान 90, सुपौल 8, वैशाली 25 और पश्चिमी चंपारण से तिरानवे। बिहार में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या बिहार के लिए चिंता की विषय है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक ब्यौरा जारी किया था, उसमें उन 22 राज्यों का जिक्र किया गया था जो WHO के मानकों के अनुरूप टेस्टिंग कर रहे हैं। आपको बता दें कि WHO के मानकों के अनुसार covid 19 की टेस्टिंग प्रति 10 लाख आबादी पर रोज 140 टेस्ट होने चाहिए। बिहार का नाम इन 22 राज्यों की सूची में नहीं है, यानी बिहार में टेस्टिंग की दर काफी कम है। हालांकि पिछले कुछ दिनों में बिहार में टेस्टिंग बढ़ी है, पर बिहार में आबादी के अनुपात में देखी जाए तो यह अभी भी काफी कम है। बिहार विधानसभा के चुनावों में लगी BJP के लिए आज भी अच्छी खबर नहीं आई। सुबह ही यह जानकारी मिली कि BJP के प्रदेश अध्यक्ष Sanjayjaiswal और उनके परिवार के सदस्य कोरोना संक्रमित मिले हैं। Raj Bhavan से भी 20 स्टाफ कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बिहार के सबसे बड़े अस्पताल PMCH के एक डॉक्टर की कोरोना से जान गंवाने की खबर आई थी। डॉक्टर इस खबर से उबरे भी नहीं थे कि PMCH में एक साथ 13 स्वास्थ्य कर्मियों के संक्रमित होने की सूचना मिली है। इसके अलावा कोरोना का संक्रमण पुलिस महकमे के अधिकारियों तक भी फैलना शुरू हो गया है। मंगलवार को जांच में पटना के 2 city SP corona संक्रमित पाए गए हैं। बिहार में कोरोना का चेन अब बहुत ज्यादा बढ़ गया है, इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि घरों में रहिए, बाहर निकलते वक्त मास्क का उपयोग कीजिए, समय-समय पर हाथों को धोते रहिए, खुद सुरक्षित रहिए और बिहार को सुरक्षित बनाइए। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।